दोस्तो नमस्कार ओम नमस्षिवाय हरहर महादेव सुबह के छे बजे है और अब भी हम ओंकारेश्वर में दर्शन के लिए आए है अध्य जोतिरली ओंकारेश्वर जो मध्यप्रदेश के खंडवार डिश्टिक में आता है बिल्कुल इस बाजू पे निरंजनिया खड़ा कार्तिक के निवास इस धर्मशाला में हम पाज बजे आहाए थे और अभी तयार होके हम मंदिर के तरफ दर्शन के लिए जाने वाले थे अभी हम ओंकारेश्वर में भगवान भोले के दर्शन के लिए आए है और अभी हम जो नर्बदारेवरे उसके तट पर खड़े है पर पर पूल से हम दर्शन के लिए जाने वाले हैं करें अब हम आपको जो दुसरी जगो है मतलब पावर प्लाउट हमने आपको दिखाया और आप चलेंगे मंनेश्वर महाल के मंदिर में दर्शन के लिए आगे देखिए चुरज भगवान जो इस दिन की हमें दर्शन देने वाले हैं बिल्कुल सुबा सुबा तो चलिए जो मेरे पीचे है ममलेश और बीच वहींचे हम दर्शन के लिए चलेंगे दर्शन के लिए जो भीस राद धालो आते हैं उनके लिए बोटिंग की सावारे भी यहां है यहां उनके रेट हम आपको दिखा रहे हैं जो यात्रा करते समय आपके काम आ सकते हैं मतलब यहां भगवान भूले का दर्शन और साथ साथ नर्वादा में आप बोटिंग की सावारे भी कर सकते हैं छे बचकर पंद्रा मीट हुए है अब 20 राद धालू मंदिर के तरफ आने शुरू हुए नहीं है इसलिए स्टोर्स जो फूल के हो प्रसात के हो अब भी खुले नहीं है और हम बिल्कुल सुबह मंदिर में जाके दर्शन करना चाहेंगे अच्छा लगता है भीड़वार नहीं हो तो हुए है हम मंदिर के तरफ पुराने वाले ब्रीज से आगे बड़े हैं इस ब्रीज से 600 मीटर आगे ही जाने के बाद ओंकारी शोर का मुख्य दर्शन मिलता है और उशी ब्रीज से हम आगे चल रहे हैं अब भी तो हम मंदिर के तरफ जा रहे हैं इस बाजू पे है मुख्य मंदीर और आगे है ममलेशवर बीच यही एक मातर तीर थे स्टल है जोत्रिलिंग का यहां दोन लिंगों का दर्शन होने के बाद दर्शन पुरा माना जाता है अगर ओंकारेशवर आने की बात करें तो आप उजयन में महाकालेशवर का दर्शन करके ओंकारेशवर आ सकते हैं नब्वे किलोमेटर का डिस्टरंस है इन दोर्शे भी आप यहां सकते हैं और रहने की बात करें तो संद गजानन महारास्तावस्तान का यहां शेवास्त्रव में वहां आपको रहने की अच्छी जगह मिलेगी साथ खाना भी मिलेगा इसके शुआ यहां भूस सारी धर्मशालाए हैं वहां भी आप रुख सकते हैं अच्छे बज़े हम ओकारे शोर में आये थे साथ बज़े हमने दर्शन कर लिया है तो आज का यहां हमारा व्लाग आपको कैसा लगा इसके बारे में कमेंट्स जरूर दिजिए और यहां हम रुखते हैं पर हर मारे वह बोले